नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CricBrain यूट्यूब चैनल पर। इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच वर्ल्ड कप का जो नेक्स्ट मैच खेला जाएगा उसके बारे में हम वीडियो में डिस्कशन करेंगे। हर एक प्लेयर के बारे में जानेंगे कौन सा प्लेयर किस कंडीशन में बेहतर करता है और कैप्टन वाइस कैप्टन की सबसे अच्छी चॉइस कौन सी रहने वाले हैं। आज के मैच में बॉलिंग सेक्शन में भी काफ़ी सारे लोग फंसने वाले हैं, तो उसके बारे में भी हम डिस्कशन करेंगे। साथ ही हम बात करें, न्यूजीलैंड अपने चार में से चार मैचेस विन करके आ रहा है और इंडिया ने भी चार में से चार मैचेस विन किया है। तो टेबल टॉपर्स जो है, न्यूजीलैंड फर्स्ट पे, इंडिया सेकंड पे, उन दोनों के बीच मैच है। पहले तो जाके आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो किसके चांसेस आपको ज़्यादा लग रहे हैं, किस टीम को विन करना चाहिए। इंडिया को अगर आप जिताना चाह रहे हो तो कमेंट्स में ज़रूर लिखना। सेकंड बिगेस्ट राइवलरी इसे हम कहेंगे, क्योंकि भाई पाकिस्तान से हमारी राइवलरी काफ़ी बढ़िया होती है और हम ज़्यादातर विन करते हैं, हमेशा ही विन किया वर्ल्ड कप में। न्यूजीलैंड से हम बहुत कम मैचेस जीते हैं और वर्ल्ड कप में तो जीते ही नहीं है। तो क्या आज ये चेंज होने वाला है, कमेंट्स में आप देख सकते हो। बाकी सारे प्लेयर्स के बारे में भी हम बात करेंगे, स्मॉल लीग के साथ साथ ग्रैंड लीग की टीम्स भी देखेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप डब्ल्यू बी बी एल भी खेलना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि डब्ल्यू बी बी एल की वीडियो भी आपको इसी चैनल पर देखने को मिल रही है और ग्रैंड लीग की टीम्स मैं आपको वहाँ पर भी प्रोवाइड करने वाला हूँ नेक्स्ट मैच से। तो आप ज्वाइन कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। बाकी टेलीग्राम पे नहीं आए हो, टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर लेना। फाइनल टीम फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। और यहाँ पे आज के मैच में हम बात करें तो कौन से प्लेयर्स चल सकते हैं, सब कुछ मैं आपको अपडेट कर दूंगा। अगर कोई लाइनअप में चेंज होता है वो भी आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। अब ज्वाइन कैसे करना है, डिस्क्रिप्शन से कर लो या कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट आपको पिन मिलेगा, उस पर टैप करके भी आप सीधा टेलीग्राम पे आ सकते हैं। अब हम दोस्तों सीधा आ जाते हैं मैच पे और शुरुआत करते हैं वेन्यू के साथ। हिमाचल प्रदेश में ये मैच है और धर्मशाला का ग्राउंड है। और यहाँ पे अगर हम बात करें, ऑलरेडी दो से तीन तीन मैचेस ऑलरेडी वर्ल्ड कप के हो चुके हैं। दो मैचेस लो स्कोरिंग रहे हैं और एक मैच में इंग्लैंड ने काफ़ी बढ़िया स्कोर किया था बांग्लादेश के आगे। यहाँ की पिच रिपोर्ट की बात करें, बैटर्स फ्रेंडली है, लेकिन फिर भी बहुत बढ़िया स्कोर आपको नज़र नहीं आएगा। सीमर्स काफ़ी अच्छा करते हुए नजर आते हैं। लास्ट मैच भी आपने देखा है, अपसेट जो हुआ था, साउथ अफ्रीका को नीदरलैंड ने हराया था, उनके सीमर्स प्लस स्पिनर्स ने भी अच्छा किया था। यहाँ पे बात करें, फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 232 है, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग थोड़ा सा बेहतर हो सकता है, बहुत बेहतर नहीं, 280 तक जा सकती है जो भी टीम फर्स्ट बैट कर रही है, 280 से 300 के आसपास। इंडिया की बैटिंग थोड़ी और ज़्यादा अच्छी है, आप पिछले कुछ मैचेस देख ही रहे हैं, चेसिंग में इंडिया के बिल्कुल विकेट्स नहीं गिर रहे हैं। फर्स्ट बैट आती है तो थोड़े विकेट्स ज़रूर गिरेंगे, लेकिन इंडिया फिर भी ऑलमोस्ट 300 तक टच कर सकता है। चलिए लास्ट मैचेस देख लेते हैं। जैसा कि मैंने बताया, तीन मैचेस खेले जा चुके हैं। नीदरलैंड 245 बनाए हुए थे और यहाँ पे साउथ अफ्रीका चेस नहीं कर पाई है। आ, दस विकेट पेसर, छः विकेट स्पिनर। उसके पहले इंग्लैंड ने 364 बनाए थे, बांग्लादेश को बुरी तरीके से पीटा हुआ था, 12 विकेट पेसर, 7 विकेट स्पिनर। उसके पहले अफगानिस्तान ने लो स्कोर बनाया, बांग्लादेश ने उसे आसानी से चेस कर लिया, 7 विकेट पेसर, 6 विकेट स्पिनर। तो तीन मैचेस में से दो मैचेस आप देखेंगे पेसर्स ने अच्छे खासे विकेट्स निकाले हैं। एक बार फिर से हम उम्मीद कर रहे हैं दोनों ही टीम के पास जो कमाल का पेस अटैक है वो आपको विकेट्स निकाल के देगा। आज के मैच में कुछ चेंजेस भी हो सकते हैं। चलिए हम हेड टू हेड की बात करें, 58 मैचेस इंडिया ने जीते हैं, 50 मैचेस न्यूजीलैंड ने और 110 मैचेस टोटल हुए।
हेड टू हेड जो लास्ट मैच हुआ इसी साल 385 इंडिया ने बनाए थे, रोहित और शुभमन ने शतक लगाई थी। इसके अलावा कॉनवे ने भी एक बढ़िया पारी खेली थी। इसका स्क्रीनशॉट आप लेके रख सकते हो अगर आपको लेना है। बाकी हम सीधा मैच पे आ जाते हैं और शुरुआत करते हैं कहाँ से, इंडिया से शुरुआत करेंगे। इसका भी आप देख सकते हो प्लेयर्स के बारे में क्यों देखना है, क्योंकि दो चेंजेस हैं। हार्दिक पांड्या नहीं खेल रहे तो हार्दिक पांड्या की जगह पिच को देखते हुए मोहम्मद शमी को मौका मिल सकता है आज के मैच में। मोहम्मद शमी आएंगे, शार्दुल बाहर बिठा के आप सूर्य कुमार यादव को ला सकते हो। मतलब हार्दिक की जगह आप प्रॉपर बैट्समैन को ले आओ। हार्दिक को दो पीसेस में आपको तोड़ना पड़ेगा, दो प्लेयर्स को खिलाना पड़ेगा हार्दिक का जो स्पॉट है उसको फिल करने के लिए। सूर्य कुमार यादव आपको बैटिंग करते हुए नजर आएंगे और शार्दुल जिनको 10 ओवर्स डालने का मौका मिलेगा, 10 ओवर्स डालने पड़ेंगे तो उनकी जगह शमी आ सकते हैं। तो दो चेंजेस इंडिया के अंदर आज के मैच में देखने को मिल सकते हैं। स्क्रीनशॉट ले लो, बैटिंग ऑर्डर यही रहेगा। चलिए शुरुआत करेंगे रोहित शर्मा के साथ। 49 का इनका एवरेज है, रिसेंट फॉर्म बहुत बेहतरीन है, रिसेंटली बहुत अच्छा किया है और आईसीसी टूर्नामेंट में ज़्यादातर रोहित शर्मा कमाल करते हुए नजर आते हैं। पिछला वर्ल्ड कप भी आपको याद होगा, 5 सेंचुरीज, इस वर्ल्ड कप में भी एक ऑलरेडी आ चुकी है, 4 मैचेस के अंदर 2 मैचेस में बढ़िया स्कोर किया है। आज के मैच में थोड़ा सा डर रहेगा, थोड़ा सा डर रहेगा और किसका डर है, बोल्ट का डर है और पिच पे भी शुरुआत में अच्छी खासी स्विंग देखने को मिलेगी। बोल्ट का फॉर्म उतना बेहतर नहीं है, हेनरी भी अच्छा कर रहे हैं, तो दोनों से थोड़ा सा डर जरूर रहेगा। तो रोहित शर्मा टीम के अंदर हर कंडीशन में रखना है आपको, कैप्टन वाइस कैप्टन मैं थोड़ा सा नहीं कर पा रहा हूँ डर के चलते। अगर आपको रखना है, एकदम ही सेफ जाना है तो रोहित शर्मा को कर सकते हो। आज मुझे लग रहा है कोई दूसरा ही प्लेयर अच्छा करेगा। रोहित नो डाउट थोड़ा बहुत स्कोर तो आपको फिर भी करके देंगे, क्योंकि उन्होंने जो अप्रोच चेंज की है, जो अटैकिंग अप्रोच लेके आए शुरुआत के ओवर्स में ही मारने को देखते हैं, वहाँ पे बॉलर अपने डिफेंसिव जोन में चला जाता है, इसलिए लगातार स्कोर कर रहा है। तो आप ये मत समझना कि रोहित बहुत ही जल्दी चले जाएंगे, कुछ स्कोर करके देंगे, लेकिन वाइस कैप्टन कैप्टन के लिए मैं दूसरे प्लेयर के साइड देख रहा हूँ जो थोड़ा ज़्यादा बेहतर स्कोर करें। नेक्स्ट बात करें शुभमन गिल, 64 का एवरेज, रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है, लास्ट मैच में वापस आए 50 कर दी और थोड़ा सा निराश होकर गए थे, सेंचुरी करना चाह रहे थे, आसानी से रन उस ग्राउंड पे बन रहे थे। आज के मैच में शुभमन गिल ठीक परफॉर्मेंस कर सकते हैं और चेसिंग में थोड़ा वाइस कैप्टन भी आप कर सकते हो। बाकी कैप्टन वाइस कैप्टन में ओपनर्स को करने से तो डरूंगा। जब न्यूजीलैंड के सामने हमारा मैच होता है तो हमारे ओपनर्स बहुत बड़ा थ्रेट लेके आते हैं न्यूजीलैंड के बॉलर्स उनके लिए, तो आप ओपनर्स को कैप्टन वाइस कैप्टन करोगे, नो डाउट फॉर्म बहुत अच्छा है। हर वर्ल्ड हर वर्ल्ड कप में हमारा ओपनर्स का फॉर्म बहुत अच्छा रहता है और न्यूजीलैंड के सामने जाके फंसते जरूर हैं, तो वो मैं अपने दिमाग में रख रहा हूँ, इसलिए मैं इन ओपनर्स को कैप्टन वाइस कैप्टन फिलहाल नहीं कर रहा हूँ। चेजिंग में शुभमन के साथ आप जा सकते हो। virat kohli की बात करें, 57 का एवरेज, रिसेंट फॉर्म बहुत बेहतर है, लगातार आपको अच्छा करके देना है। आज के मैच में सेंचुरी तो उम्मीद मैं नहीं कर रहा हूँ, लेकिन कुछ बेहतर आपको करके देंगे 40-50, तो कैप्टन वाइस कैप्टन की सेफ चॉइस virat kohli बन रहा है। मैं इनको थोड़ा सा कैप्टन करने को देखूंगा। श्रेयस अय्यर की बात करें, 46 का एवरेज, रिसेंट फॉर्म ठीक है, लास्ट मैच में गलती से अपना विकेट खो गए, उसके पहले दो मैचेस में नॉट आउट।
बैटिंग का थोड़ा कम मौका मिलता है चेजिंग में, क्योंकि ऊपर वाले प्लेयर्स ही हमारा चेज कर जाते हैं। तो आज के मैच में अय्यर को आपको रखना है, ग्रैंड लीग में रखो और फर्स्ट बैट के अंदर रखो। नेक्स्ट बात करें के एल राहुल, फिफ्टी का एवरेज, एक भी मैच में आउट नहीं हुए। पिछले तीन मैचेस आप देख सकते हो वर्ल्ड कप के अंदर, एक मैच में बैटिंग भी नहीं आई है, आउट नहीं हुए अभी तक। और आज के मैच में फर्स्ट बैट आ रही है तो राहुल बेहतर चॉइस रहेंगे, क्योंकि शुरुआत के विकेट्स अगर जल्दी गिरते हैं तो राहुल को आप जानते हैं संभल के बड़ी पारी खेलने के लिए जाने जाते हैं। तो राहुल फर्स्ट बैट में, चेजिंग में नहीं है, क्योंकि चेजिंग में हमारे ऊपर वाले बहुत कमाल कर रहे हैं, बैटिंग नहीं आ पाएगी। नेक्स्ट बात करें सूर्य कुमार यादव, सत्ताईस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म ठीक है, एक मैच खराब हुआ है। आज के मैच में आ, कर तो सकते हैं अच्छा, क्योंकि इंडिया के विकेट्स तो ज़रूर गिरेंगे, लेकिन फर्स्ट इनिंग में थोड़े ज़्यादा विकेट्स गिरने की उम्मीद है, तो वहाँ बैटिंग थोड़ी आएगी, कुछ थोड़ा बहुत करके दे सकते हैं। ओडीआई में ज़्यादा बेहतर नंबर्स नहीं है और आप पहला मैच वर्ल्ड कप का खेल रहे हो तो प्रेशर जरूर रहेगा, इसलिए मैं ट्राई नहीं कर रहा हूँ। रविंद्र जडेजा की बात करें, एक सौ नब्बे मैचेस, दो सौ ग्यारह विकेट, बत्तीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म बॉलिंग से काफ़ी अच्छा किया है। स्पिनर्स को सपोर्ट हो चाहे ना हो, जड्डू अपनी सीधी लाइन और लेंथ रख के एक दो विकेट डेफिनेटली निकाल के ले ही जाते हैं। तो रविंद्र जडेजा हमारी टीम के अंदर रहेंगे, कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं है क्योंकि बैटिंग के चांसेस फिर से थोड़े से कम ही रहेंगे। मोहम्मद शमी की बात करें, लगातार अच्छा कर रहे हैं, पांच विकेट भी निकाले हुए, उसके पहले दो विकेट एक विकेट, कमाल के ये बॉलर हैं। आज के मैच में जहां तक मैं समझ पा रहा हूं मोहम्मद शमी को मौका मिलेगा शार्दुल ठाकुर की प्लेस पे और हार्दिक की जगह सूर्य आ रहे हैं, तो मोहम्मद शमी अगर खेल रहे हैं ना तो ये अच्छी चॉइस रहेंगे, खासकर फर्स्ट बॉल आ रही है इंडिया की तो। क्यों रहेंगे? क्योंकि पेसर्स को अच्छा खासा हेल्प मिलने वाला है और मोहम्मद शमी अपनी स्विंग के लिए जाने जाते हैं, तो एक दो ओवर्स तो इनके शुरुआत में भी बनते हैं। शुरुआत में बुमराह सिराज करेंगे और फिर पाँच छः ओवर्स के बाद शमी लेके आ सकते हैं, विकेट चटका सकते हैं। कुलदीप यादव की बात करें, one fifty eight wicket, recent form बढ़िया चल रहा है, लगातार एक एक दो दो विकेट्स तो निकाल ही रहे हैं मिडिल ओवर के अंदर। आज के मैच में टीम मेरा को फर्स्ट बॉल आ रही है, फर्स्ट नहीं आ रही है तो थोड़ा सा ड्रॉप के बारे में भी सोचा जा सकता है, क्योंकि फिर हमें न्यूजीलैंड के बॉलर्स भी लेने। नेक्स्ट बात करें बुमराह, कमाल के बॉलर, रिसेंट फॉर्म आप देख ही रहे हो, वाइस कैप्टन की तक अच्छी चॉइस बन जाएंगे बुमराह फर्स्ट बॉल के अंदर, क्योंकि शुरुआत में अगर नहीं मिल रहा है विकेट तो डेथ भी डालते हैं, डेथ में विकेट ले जाते हैं। बुमराह डिफरेंट चॉइस है वाइट वाइस कैप्टन, अगर आपको एकदम ही सेफ जाना तो बुमराह के साथ भी जा सकते हो। मोहम्मद सिराज की बात करें, कमाल का फॉर्म इनका भी चल रहा है, रिसेंटली आप देख सकते हो एक मैच जरूर खराब हुआ है वर्ल्ड कप का, बाकी दो मैचेस में दो दो विकेट निकाले हैं। फर्स्ट बॉल आ रही है, लोग ड्रॉप कर रहे हैं, लोग ड्रॉप करेंगे, अगर शमी भी आ जाते हैं ना तो लोग फिर सिराज को ड्रॉप करेंगे या तो शमी को छोड़ेंगे। अगर फर्स्ट बॉल आ रही है ना इंडिया की तो दोनों के साथ आप जा सकते हो, कुछ ना कुछ दोनों आपको करके देंगे। चलिए, और प्लस पॉइंट क्या है, शमी ऐसे बॉलर नहीं है कि आपको पाँच से छः ओवर्स मिले। अगर शमी खेल रहे हैं तो हमारे पास सिर्फ पाँच ही बॉलर्स रहेंगे, सिर्फ पाँच ही बॉलर्स हैं जिनको पूरे दस दस ओवर्स मिलने की उम्मीद है। उम्मीद क्या करने ही पड़ेंगे भाई, ऑप्शन ही नहीं है, छठा ऑप्शन ही नहीं है, तो पूरे दस दस ओवर्स करेंगे, डेफिनेटली कुछ ना कुछ आपको अच्छा करके देंगे। फर्स्ट बॉल के अंदर आप रख सकते हो शमी और सिराज को, तो आप दोनों कंडीशन में रखना चाहेंगे। बाकी यहाँ से शार्दुल अनफॉर्चुनेटली बाहर होते हुए आज के मैच में नजर आ रहे हैं, अगर खेल रहे हैं तो फिर यार आपको पूरे दस ओवर्स डालने पड़ेंगे और शार्दुल ज़्यादातर पाँच से छः से सात ओवर्स डाल सकते हैं, दस ओवर में थोड़ा पिटाई का भी डर रहता है शार्दुल से। नेक्स्ट बात करें न्यूजीलैंड, इनकी ये है पॉसिबल इलेवन, आप स्क्रीनशॉट ले लो, कोई भी चेंजेस यहाँ भी नहीं हो रहे हैं। इनकी टीम में भी विलियमसन नहीं खेल रहे हैं, हमारी टीम में हार्दिक पांड्या नहीं खेल रहे हैं, तो इक्वल हो गया है। बाकी कॉनवे से शुरुआत करें, 51 का इनका एवरेज, रिसेंट फॉर्म अच्छा है, लेकिन पिछले तीन मैचेस थोड़े डाउन रहे हैं। पहले मैच में कमाल किया था, पिछले तीन मैचेस में डाउन गई है परफॉर्मेंस। आज के मैच में उम्मीद कर रहा हूँ कॉनवे अच्छा करेंगे। और हेड टू हेड भी आप देखो, पिछले मैच में भी कमाल किया इंडिया के अगेंस्ट, 138 अभी मैंने आपको बताया भी था। तो कॉनवे आज के मैच में अच्छा करने की उम्मीद है, वाइस कैप्टन की बढ़िया चॉइस बन रहा है। बुमराह से डर जरूर रहेगा, लेकिन प्लेयर समझदार है, शुरुआत में बुमराह का स्पेल आराम से खेल के बाद में बड़ी पारी खेल सकते हैं। तो वाइस कैप्टन जाना है, बिल्कुल जा सकते हो। विलियम की बात करें, 42 का एवरेज, रिसेंट फॉर्म अच्छा है, पिछले दोनों मैचेस में अच्छा किया है। लास्ट मैच में विलियमसन की जगह जगह विलियमसन की प्लेस पे खेले और कमाल के भाई, फिर भी 50 मार दिए। आज के मैच में यंग थोड़ा सा मुझे डर लग रहा है यंग से, क्योंकि प्लेयर तो बहुत अच्छा है, संभल के खेलता है, लेकिन बुमराह सामने रहेंगे और बुमराह को शुरुआत में खेलना थोड़ा मुश्किल है। और यंग को आप बताओ भाई कैसे अपनी टीम में मैनेज करोगे, मैं तो फिलहाल मैनेज नहीं कर पा रहा हूँ। अगर आप कर पा रहे हो तो ही रख सकते हो, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग यंग से ज़्यादा बेहतर चॉइस आज मिचेल लग रहा है, क्योंकि मिचेल बैटिंग और थोड़ा नीचे, पिछले एक दो मैचेस, एक मैच इनका भी खराब रहा है, तो इनको रखना थोड़ा ज़्यादा बेहतर रहेगा अगर आप रख रहे हैं तो। रचिन रविंद्र की बात करें, 16 मैचेस 13 विकेट, 36 का एवरेज, रिसेंट फॉर्म बढ़िया चल रहा है, विकेट्स मिल नहीं रहा है पिछले 2-3 मैचेस से, और आज भी विकेट्स की कम उम्मीद है, विकेट्स की कम उम्मीद है। बैटिंग से थोड़ा बहुत कुछ करके दे सकते हैं, तो टीम में रहेंगे, कैप्टन वाइस कैप्टन हम नहीं जाएंगे, हम इंडिया के साथ जाना चाहेंगे। डैरेल मिचेल स्मॉल लीग में बढ़िया चॉइस, अगर मैनेज कर पा रहे हो बिल्कुल रखो। और शुरुआत के विकेट्स इनके भी जल्दी गिरेंगे भाई, ऐसा नहीं है कि न्यूजीलैंड के शुरुआत के विकेट्स नहीं गिरेंगे, गिरेंगे। मिचेल की बैटिंग आएगी, कुछ अच्छा करके देंगे। टॉम लैथम की बात करें, 35 का एवरेज, रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा चल रहा है टॉम लैथम का। और जब विलियमसन नहीं होते हैं ना, जब जब विलियमसन नहीं खेलते हैं, टॉम लैथम और जिम्मेदारी के साथ खेलते हैं और बड़ा स्कोर बनाते हैं। ज़्यादातर मैंने ऐसा देखा है, लास्ट मैच आप देखो विलियमसन नहीं खेले, उसके पहले शायद लगातार 2 मैचेस नहीं खेले विलियमसन, और उनमें इन्होंने कमाल किया है। तो बैटिंग थोड़ा जिम्मेदारी से करना बंदा जानता है। फर्स्ट बैट आ रही है, फिर से रख सकते हो आप अपनी टीम के अंदर। नेक्स्ट बात करें ग्लेन फिलिप्स, ताबड़तोड़ हिटर, बॉलिंग मिल नहीं रही है, सॉरी बॉलिंग मिल रही है लेकिन विकेट्स उतने नहीं मिल रहे हैं, उतने ज़्यादा विकेट्स नहीं मिलते हैं। आज के मैच में मुझे उम्मीद नहीं है कि विकेट्स मिलेंगे। बाकी बैटिंग अगर आप देखो तो बैटिंग ठीक है, फर्स्ट बैट आ रही है तो ही रखो, अदरवाइज मत रखो, क्योंकि ज़्यादा प्रॉपर बॉलर को रखना ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि विकेट्स ज़्यादा गिरेंगे और फास्ट बॉलर को ज़्यादा सपोर्ट है, स्पिनर को उतना सपोर्ट है भी नहीं। चैपमैन नहीं है टीम के अंदर, मिचेल सैंटनर टीम के अंदर रखो, फॉर्म बहुत अच्छा चल रहा है। लास्ट मैच में डेथ में इनको विकेट्स मिल गए, 2 विकेट्स नंबर 10 और नंबर 11 के बल्लेबाज के, बाकी इतने विकेट्स थे नहीं। आज के मैच में बहुत ज़्यादा उम्मीद मुझे नहीं है, इंडिया स्पिनर्स को अच्छा खेलती है और स्पिनर्स के लिए बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है, पेसर्स ज़्यादा अच्छा कर रहे हैं धर्मशाला की पिच पे। तो सेंटर टीम में है, कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं है और नहीं रखना है, स्मॉल लीग में नहीं रखना है। सेंट फर्ग्यूसन की बात करें, लगातार दोनों मैचेस में तीन तीन विकेट निकाले हैं। लोग थोड़ा सा आज भी इग्नोर कर रहे हैं, आप आज के मैच में भी जा सकते हो, लेकिन मैं नहीं जा रहा हूँ। क्यों नहीं जा रहा हूँ? पेस से इंडियन बैट्समैन को उतनी प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप रॉ पेस डाल रहे हैं, एकदम 150 के आसपास डाल रहे हैं, तो इतनी प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपकी लाइन और लेंथ सही है और आप अच्छी खासी स्विंग कराते हैं तो वहाँ से इंडिया को ज़रूर प्रॉब्लम है। तो फर्ग्यूसन मैं फ़िलहाल तो मैनेज नहीं कर पा रहा हूँ, नहीं जा रहा हूँ टीम में। मैट हेनरी टीम में रहेंगे, बोल्ट टीम में रहेंगे। नंबर्स आप देख लो, रिसेंट फॉर्म आप देख लो, दोनों ने कमाल किया हुआ है और दोनों ने इंडिया को अच्छा खासा परेशान भी किया है। तो शुरुआत के विकेट्स जरूर चटका के ले जाएंगे, तो दोनों मेरी टीम के अंदर हैं। चलिए अब हम दोस्तों देख लेते हैं स्मॉल लीग में captain vice captain Virat Kohli, Rohit Sharma और कॉनवे, इन तीनों में से आप रख सकते हो किसी को। मेरी चॉइस है भाई virat kohli के साथ कॉनवे को कैप्टन वाइस कैप्टन रखने की। रोहित को अगर आपको लगना रखना है, डर लग रहा है, तो फिर रोहित शर्मा के साथ भी आप जा सकते हो। टूर्नामेंट में अच्छा करते हैं, लेकिन लगातार चल गए ना, इसलिए थोड़ा सा डाउट है। और दूसरी बात न्यूजीलैंड के अगेंस्ट, न्यूजीलैंड के अगेंस्ट रिकॉर्ड कुछ ज़्यादा खास नहीं है। नेक्स्ट बात करें ग्रैंड लीग में captain vice captain Shubman Gill, Bumrah और ट्रेंट बोल्ट, इनको आप ग्रैंड लीग के अंदर रखो, काफ़ी कमाल के प्लेयर ये भी हैं। स्मॉल लीग में रखना थोड़ा सा रिस्क जरूर रहेगा, क्योंकि बैटिंग अगर चल गई तो भाई शतक भी आ सकती है किसी एक बल्लेबाज की, फिर वहाँ पे अगर आप पाँच विकेट भी निकाल रहे हो तो उतने पॉइंट्स निकालना थोड़ा मुश्किल रहेगा। ठीक है, यहाँ पे बात करें फिक्स प्लेयर्स के बारे में, कौन टीम में रहेंगे virat kohli, रोहित शर्मा, शुभमन गिल, जडेजा, बोल्ट और बुमराह। ये जो पाँच से छः प्लेयर्स दिख रहे हैं ये आपकी मैक्सिमम टीम के अंदर रहना चाहिए। इनके साथ डिफरेंट किसे ट्राई किया जा सकता है? Tom Latham, Shreyas Iyer, Matt Henry, Mohammed Siraj और कुलदीप यादव। ये जो पांच प्लेयर्स है इनके साथ मिक्स करके आप अपनी टीम बना सकते हो। बाकी स्मॉल लीग में डिफरेंट अगर आपको करना है, सिराज, मैट हेनरी और मोहम्मद शमी, तीनों के बारे में कोई सोच नहीं रहा है, आप अपनी टीम के अंदर जा सकते हो। और कंडीशन मैंने आपको बता दी किस कंडीशन के अंदर। अब ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन भी देख लेते हैं। इंडिया अगर बैटिंग फर्स्ट करके डोमिनेट कर रहा है तो फिर मैंने किया है रोहित शर्मा के साथ शुभमन गिल को कैप्टन, क्योंकि लास्ट मैच भी आप देख लो ज़्यादातर टीम्स अगर फर्स्ट बैट कर रही है तो उनके ओपनर्स बहुत अच्छा कर रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया वाला मैच आप ले लो, पिच पिच अभी थोड़ा सा साइड में रख दो, पिच अगर आप देखें तो वो बैटिंग सरफेस ही बैटिंग सरफेस नहीं है। इसके बावजूद जो बैट्समैन है ऊपर वाले विकेट्स थोड़े मुश्किल गिर रहे हैं, पार्टनरशिप ऊपर से अच्छी हो रही है। आपने बाबर, इमाम उल हक और अब्दुल्ला शफीक की पार्टनरशिप देखी, आपने इंडिया के अगेंस्ट बांग्लादेश के ओपनर्स की पार्टनरशिप देखी, आपने ऑस्ट्रेलिया के ओपनर्स की पार्टनरशिप देखी, तो ओपनिंग पार्टनरशिप काफ़ी बढ़िया लग रही है। तो अगर आज के मैच में इंडिया फर्स्ट बैट कर रहा है और ऐसे ही कुछ हमारे साथ हो रहा है तो फिर मैंने रोहित शर्मा के साथ शुभमन गिल को कैप्टन वाइस कैप्टन कर दिया है। सभी लोग सोच रहे हैं जो ये जो दो पेसर हैं ये इंडिया की शुरुआत के विकेट्स गिराएंगे, लेकिन ग्रैंड लीग में आपको थोड़ा सा डिफरेंट सोचना है। अगर नहीं गिरा तो, अगर जल्दी नहीं गिरा और दोनों दस ओवर्स तक आउट नहीं हुए तो दोनों फिर शतक लगाने की काबिलियत भी रखते हैं या पचास पचास साठ साठ भी कर सकते हैं। तो इनको कैप्टन वाइस कैप्टन किया है, बाकी प्लेयर्स आप चेक कर लो। और नेक्स्ट टीम की बात करें, इंडिया बॉलिंग फर्स्ट करके डोमिनेट अगर कर रहा है तो बुमराह के साथ शुभमन को कैप्टन वाइस कैप्टन मैंने रखा है। बाकी प्लेयर्स आप चेक कर लो, ज़्यादा से ज़्यादा बॉलर्स मेरे पास रहेंगे। और यहाँ से अगर आपको कुछ और भी डिफरेंट रखना है तो फिर एक शमी को और आप इस टीम के अंदर मैनेज कर सकते हो। नेक्स्ट टीम की बात करें, न्यूजीलैंड बॉलिंग फर्स्ट करके डोमिनेट कर रहा है तो फिर मैंने यहाँ पे आप देख सकते हो बैटिंग फर्स्ट करके कॉनवे के साथ रचिन रविंद्र को वाइस कैप्टन किया है। कॉनवे इंडिया के अगेंस्ट ज़्यादातर अच्छा करते हैं, तो आज भी अगर अच्छा कर देते हैं तो फिर हमारे कैप्टन वाइस कैप्टन है। बाकी लेथम को भी मैंने टीम के अंदर रखा है। नेक्स्ट टीम की बात करें, न्यूजीलैंड बॉलिंग फर्स्ट करके डोमिनेट कर रहा है, तो बोल्ट और हेनरी कैप्टन वाइस कैप्टन दोनों को मैंने अपनी टीम के अंदर रखा है। और हो सकता है अगर वैसा कुछ रिपीट हो रहा है कि भाई आपके दस रन के अंदर तीन चार विकेट गिर गए, जो कि बिल्कुल नहीं होना चाहिए, इंडिया के हम फैंस ऐसा बिल्कुल होगा नहीं। अगर होता है तो आपको तैयार रहना पड़ेगा, दोनों को फिर एक आध टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन रख लेना, ठीक है। तो इस तरीके की दोस्तों हमारी कुछ टीम हो रही है। बाकी हम स्मॉल लीग की टीम के बारे में बात करेंगे। उसके पहले वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लग रहा है, कुछ अच्छा लग रहा है, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब हम देख लेते हैं एसएल की टीम। दोस्तों हम स्मॉल लीग की टीम देख लेते हैं। उसके पहले जो भी मेरा दोस्त टेलीग्राम पे नहीं आया तो टेलीग्राम पे आप आ जाओ, फाइनल टीम फाइनल अपडेट आपको यहीं पे मिलेगी। बाकी स्क्रॉल करके भी आप चेक कर लेना, गलत चैनल आप ज्वाइन ना करो, ठीक है। बाकी डब्ल्यू बी बी एल की टीम भी आपको मिलती है टेलीग्राम पे, उसके लिए भी आप आ सकते हैं डिस्क्रिप्शन से या कमेंट सेक्शन से। स्मॉल लीग किस ऐप में खेलना चाहिए? स्मॉल लीग मेरा इन्वेस्टमेंट कुबेरा के अंदर होता है और यहाँ की आप टीम भी देख सकते हो, ऑलरेडी कॉन्टेस्ट ऐड हो चुका है। तो कुबेरा पे अगर आपको खेलना है, तीन बैट्समैन तीन बॉलर्स लेने कंपलसरी होते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहाँ से डाउनलोड करोगे तो hundred rupees sign up bonus भी मिलेगा। बाकी आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरीके की हमारी टीम बन रही है। अपडेट मैं आपको करूँगा टॉस के बाद, टॉस के बाद कुछ चेंजेस बन सकते हैं और फिलहाल तो यही टीम हमारी बन रही है। कैप्टन वाइस कैप्टन सब हम डिस्कस करेंगे। शुरुआत करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन के साथ और मेरी टीम में कॉनवे है और राहुल को भी फिलहाल मैंने जगह दी है। राहुल कंडीशन है, फर्स्ट बैट आ रही है तो ही राहुल है, पीछे बैटिंग आ रही है तो राहुल मैं ड्रॉप कर दूंगा, ड्रॉप कर दूंगा। चांसेस है कि बैटिंग आ जाएगी पीछे भी, क्योंकि न्यूजीलैंड अच्छी टीम में विकेट ज़रूर गिरा लेगी, लेकिन फिर हम एक्स्ट्रा बॉलर के साथ जाएँ तो ज़्यादा बेहतर है। अगर विकेट्स गिराए भी और मान लो राहुल के पास सिर्फ तीस चालीस रन करने को बचे तो फिर उससे बेहतर हम बॉलर को रख लें जो फर्स्ट इनिंग में ही हमको विकेट्स निकाल के दे। तो चेजिंग में ड्रॉप कर रहे हैं, फर्स्ट इनिंग में रखेंगे। टॉम लैथम फर्स्ट इनिंग में अच्छी चॉइस रहेंगे, अगर आपको रखना है तो रख सकते हो, मैं फिलहाल मैनेज नहीं कर पा रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन से बात करें, virat kohli, रोहित शर्मा, शुभमन गिल तीनों दोनों कंडीशन के अंदर रहेंगे। इसके अलावा और क्या चॉइस है, डैरेल मिचेल एक अच्छी चॉइस है। अगर फर्स्ट बैट इंडिया की नहीं आ रही है तो राहुल को ड्रॉप करके आप डैरेल मिचेल या टॉम लैथम किसी एक को रख सकते हो। इसके अलावा श्रेयस अय्यर थोड़ा जीएल में ट्राई करो। स्मॉल लीग में फर्स्ट बैट में डिफरेंट करना है तो ही रखो, स्मॉल लीग में हम नहीं रख रहे हैं, ग्रैंड लीग में जरूर आप ट्राई कर लेना। ग्लेन फिलिप्स नहीं है टीम के अंदर, फर्स्ट बैट में रख सकते हो। चैपमैन के पास मौका कम है, विली यंग लगातार चल चुके हैं दो मैचेस में, तो आज थोड़ा खतरा रहेगा। सामने बुमराह भी है, सिराज भी है, स्विंग भी है यार, अच्छी खासी स्विंग है, तो शुरुआत का विकेट जल्दी करने की उम्मीद है। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें, रविंद्र हमारी टीम के अंदर है, रविंद्र जडेजा हमारी टीम के अंदर, सेंट्रल हमारी टीम के अंदर, तीनों के साथ हम जा रहे हैं। इसके अलावा बॉलिंग सेक्शन से मैं आपको बताऊं तो बुमराह टीम के अंदर है, बोल्ट टीम के अंदर है मेरी, और हेनरी, तीनों को मैं रख रहा हूं। और भी कंडीशन और भी चॉइसेस मैं आपको बता देता हूं। यहाँ से चलो फिलहाल मैंने राहुल को ड्रॉप कर दिया है और शुभमन को तो हमने लेके रखा हुआ था, शुभमन कहाँ गए। बॉलिंग सेक्शन से हम दो बॉलर्स के साथ चले जाते हैं, तो फिलहाल मैंने सिराज को अपनी टीम के अंदर ले लिया है और यहाँ से मैट हेनरी। ये जो चार चॉइसेस है ना, इनको आप दोनों कंडीशन के अंदर जा सकते हो, खासकर जिसकी फर्स्ट बॉल आ रही है तो उसको बिल्कुल भी मिस मत करना। चांसेस है आज के मैच में दोनों जो चारों बॉलर्स हैं एक एक दो दो विकेट्स निकालते हुए नजर आए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो चारों मेरे पास हैं। कुलदीप यादव फर्स्ट बॉल के अंदर ले सकते हो, आज स्पिनर्स के लिए बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है और न्यूजीलैंड स्पिनर्स को खेलना सीख लिया है भाई, स्पिनर्स पे ज़्यादा विकेट्स अब न्यूजीलैंड खोती नहीं है। तो कुलदीप यादव अगर विकेट ले भी ना, एक से दो के आसपास मिल सकते हैं। हम पेसर ले लेंगे तो कोई वो तीन से चार भी विकेट ले जा सकता है, इसलिए फिलहाल मैं जा रहा हूँ चार पेसर्स के साथ। फर्ग्यूसन उतनी बेहतर चॉइस आज नहीं है क्योंकि इंडिया पेस को अच्छा तरीके से खेलती है, फिर भी रखना है फर्स्ट बॉल के अंदर सोच सकते हो। तो फिलहाल दोस्तों कुछ इस तरीके की टीम है। शमी अगर आ रहे हैं ना तो फर्स्ट बॉल में आप शमी के साथ भी जा सकते हैं। फिर किस पे रिस्क लोगे, किसी ऑलराउंडर पे आप रिस्क ले सकते हो, या तो रविंद्र पे ले सकते हो और या तो फिर रविंद्र जडेजा पे ले सकते हो। किसी एक पे रिस्क लेके इंडिया के तीन पेसर्स के साथ भी जाया जा सकता है। कैप्टन मैंने किया है virat kohli को, वाइस कैप्टन मेरे हैं कॉनवे। रीज़न मैंने आपको वीडियो के अंदर बता ही दिया है, तो आई होप आप समझ चुके हैं। इस तरीके की दोस्तों हमारी टीम है। बाकी जो फाइनल टीम रहेगी, जो अपडेटेड टीम रहेगी, वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। बाकी वीडियो अगर थोड़ा सा भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हो। चैनल के साथ पहली बार जुड़ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब आप कर लेना, नोटिफिकेशन ऑन कर लेना। कमेंट्स में जरूर लिखना किस टीम के चांसेस आपको लग रहे हैं, कौन विन करेगा। इंडिया के चांसेस अगर लग रहे हैं तो इंडिया इंडिया जरूर लिखना। Thank you and thank you so much.